हेलो एफ्रिवन वेलकम टू अमको एजुकेशन उमीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे मैं शिवानी हिस्ट्री की नई सीरीज के साथ जिसमें हम बात कर रहे हैं मेडिवियल इंडियन हिस्ट्री की अलएडी हम बहुत सारे जो इंपोर्टेंट रूलर्स हैं उनक की बैटल होती है लोदी डैनस्टी के साथ लेकिन साथ में इस समय जो राजपूर स्टेट होता है वो भी काफिता स्ट्रॉंग होता है और यहां पर होते हैं महाराना संगा तो आज हम जानेंगे कि बाबने किस तरह से लोदी डैनस्टी को हराने के बाद उनकी दूसरी सेमय में आपको मैप दिखाती हूं उस समय का मैप अधा जी रॉडी का था ऐसओ डाली सल्तना रूड कर रहे थी वह आपका सारा जे पिंक वाला पार्ट यह ता जिस पर लोदी डैनस्टी रूड कर रहे थी और यही पर चोटा सा जहीं जगा यहां पर थे जो राजपूत का रूल चल रहा था और जो बाबर होता है वो इस साइड से इंडिया में इन्वेड करता है तो यहां पर यह पिचर दी हुई है यह उससा में जो इब्रहायम लोदी उनकी पिचर है और यह महाराणा संगा की पूरी बायोग्राफिय पहले ही कव पर कर चुकी हूं जिसमें मैंने आपको सब कुछ बताया था कि किस तरह से महाराणा संगा है वह पूरा को यह स्टेट है उसको मिला के रखते हैं और साफ में जो बाकी रूलर्स होते हैं कोशिश करते हैं जितने वी राजपूत क्लान है उनको यूनिटी में रखे हैं आग बाबर के बीच में बैटल आप जो खानवा थी यह आगरा से 60 km वेस्ट की साइड पर चलेंगे तो वहां पर आपको खानवा मिलेगा और तभी 16 मार्च 1527 में यह बैटल है यह लड़ी जाती है किसके बीच में महाराणा संगा और बाबर के बीच में इसमें जो बाबर थे वो अपनी forces को लेकर आते हैं जो राणा संगा की जो confederacy होती है महाँ पर लिखकर आते हैं उसको और वो पूरे northern इंडिया के लिए क्या कि यह जो पापर थे वो भी क्या चाहता था पूरी जो northern इंडिया है उसके उपर अपनी supremacy चाहता था और यह क्या चाहते थे राणा के लिए आसान था एक बहुत ही बड़ी बैटल होती है ठीक है उसमें काफे सारे लोग मारे जाते हैं बहुत खुन खराबा होता है उसके बाद जागे जो northern इंडिया है वो जब चाके मुगलों को मिलता है क्योंकि जो राजपूर्द लीडर थे वो भी बहुत सदा गौरफ रफशाली थे हमने लास लेक्षर भी देखा है किस तरह से वह बहुत ही हम कहिंगे ब्रेवरी के सारी बैटल को लड़ा करते थे और जो महाराडा संगा है मैंने आपको बताया भी था इनके बारे में कि यह अपनी लाइफ में 100 बैटल को लड़ते हैं जिसमें से 99 बैटल को कि इसी के बाद मुगल कहिना के इंडिया में आप आते हैं जिसमें वो इब्रहायम लोधी की डैनस्टी होती है लोधी डैनस्टी उसको पूरी तरह से खतम करके और मुगल एरा को शुरू कर देते हैं तो देखें उसी तरह से जो बैटल ऑफ खानवा थी भी बहुत इंपो इसिले जितना जरूरी लोधी डैनस्टी को हटाना था बाबर के लिए उतना ही जरूरी ओर टवस बैटलना था और इसका रिजर्ट होता भी यह है कि मेंवार किंगडम होता है वहां कि रूलम बेना आपको बता दिया के राणा संगा होते हैं और बहुती ही पावर होती है इनकी भी अपने जो इनका जो राजपूत स्टेट होता है उसमें किस तरह से लोग इनकी भॉज़र रिस्पेक्ट करते थे जुणने की कोशिश करते थे इनसे वो मैं सब को इनकी बायग्राफ में बता चुकी हूँ तो ये भी basically क्या चाहते थे कि जो पूरा Northern India है उसको राजपूत स्टेट में मिला ले उसके बाद ये देखें जो मैप है इस मैप से आपको पदा चल रहा होगा इस मैप में आपको दिखा देती हूँ उस समय जो पूरा जो राजपूत स्टेट था ये जो आपको दिख रहा है ये इतना राजपूत स्टेट था ठीक है ये पूरा डेली सल्तनत था जो स्टाइम पे लोधी डैनस्टी के अंडर आता था और ये पूरा डुमेइन था बाबर का तो यहीं से बाबर आता है जिसनी भी बैटल से उनको उसनी ब्रेवरी के साथ लड़ाएं उने जिसमें दोरों साइड से अच्छा कासा नुकसान होता लेकिन उसके बावजूद भी जो बावर होता है वो अपनी पावर को अपनी टेक्निक्स को बहुत ही अच्छे से बावर के बावर को चैसे बावर के साथा है लेकिन अब आप यहाँ पर जीतता है क्कि महाराणा संगा होते हैं उनके साथ काफी बार यहां दोका हो जाता है और वह दोका कि सरा से होता है क्योंकि बहुत सारे इनके जो पहले इनके साथ होते हैं महराणा संगा के साथ होते हैं वो बाद में किसके तरफ बहुत जाते हैं वो बाबर की तरफ बहुत जाते हैं तो यह करके हम सारे चीज़े देखेंगे उनमें मैंने फॉर्स्ट बैटल पानीपत को भी कवर किया है तो आप वो देख सकते हैं तो इसमें मैंने आपको उस समय पताया था कि जो बाबर था वो जो तैमूर और चंगेज खान था ठीक है ना उनी के फैमली से मतलब उनी की आगे की जनरेशन थी बाबर की जो बाबर के फादर थे वो बिलॉंग करते थे तैमूर जो फैमली थी उससे और जो मदर थी वो चंगेज खान की फैमली से बिलॉंग करते थी तो इनका तो ब्लाइड ही हम कहेंगे कि पहले से ही क्योंकि आपको पता है तैमूर और चंगेज खान है वो बार-बार इंडिया में अटाक करने की कोशिश करते हैं और हम कैसे सकते हैं कि उस समय के बहुत ही वह बहुत ही पावरफुल रूलर्स थे वह भी ठीक है ना अंटिल 1524 he was aiming to expand his rule in the Punjab region but certain events led to him expanding far beyond the original confines of a Tiamur, unvised trial तेकि होता है क्या उस समय चो तैमूर बगर होता है वो भी कोशिश करते हैं इंडिया में इंवेट करने की कोई ना कोई चीज उनको रोग देती है और खास कर उनका इसना मन में नहीं था कि वो इंडिया को को मतलब इन्वेट करते थे लूट मार करते थे लेकि यह नहीं था उनका कि यहां पर इस्टैब्ली ओने वाला नहीं कोई ऐसा कुछ खास उनका मन निगी था लेकिसर बाबर होता है वो आता ही इसलिए कि यहां पर उसको इस्टैब्लीश होना है जैसे लोगते जाधा हम कह यहां पर यही हुआ था जब लोडिय डैनस्टी थी वह अपने आखरी टाइम पर डिकलाइन होने लगी थी वीक पढ़ने लगी तो जो बागी लोग थे उनको एक रीजन मिल गया था कि अब यह तो पावरफल रही नहीं है और उनको कहीं नहीं अब इस बात के चांस मिल गया कि आब हम यहाँ पर इनको पर अटा़क करकें केंट वीक तो है हैं हम यहाँ पर आपना जो रूल है वो स्टाबूश कर सकते हैं करें ठीक है और राणा संगा थे जैसे मैं आपको बता दिया वो उन्होंने क्या कहा था कि जैसे ही उन्होंने बाबर से कहा कि जब आप डैली को इन्वेड करोगे तो उसी समय जो राजपूत जो लोग थे मतलब जो हम है वो आगरा पर अटाक कर देंगे ठीक है यह राणा सं देखे जो दौलत खान लोधी होता है यह क्या करता है यह बाबर का साथ देता है लेकिन बाद में अब यह जो बाबर होता है यह दौलत खान लोधी को भी नहीं छोड़ता क्यों नहीं छोड़ता पहले तो ठीक है दौलत खान लोधी ने बोल दिया साथ दे रहा हूं यह उ उसके बाद फिर चो अपना मार्च है वो बढ़ाने शुरू कर देता है लाहूर की तरफ अब देखें लाहूर ठीक है और यह सियाल कॉट यह तो पहले से किसके अंडर था बाबर के अंडर था तो बाबर आप यह चीज़े को इना बदाश करेगा तो यहां पर जो मुगल होत करते हैं दौलत खान को कि तुम्हीं हटवल है रास्ते से उसके बाद जो पाबर होता है वो डिस्ट्रॉय करते ता है उसकी तो मेंने बताई दिया आपको इब्रायम लोदी की आर्मी होती है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है पहली फर्स्ट बैटल ऑफ पानी पत्पे ठीक ह पानी पत्पेन आपको बताया था कि आपका हर्याना में है तो 21st April 1526 को यह बैटल है लडिक जाती है और कहीं ना कहीं यही आगे चलके लीड करती है पूरी मुगल एंपार को नौर्धर इंडिया में तो इस तरह से जो पूरा मुगल एरा था वो स्टार्ट होता है जब वो लोधी डाइनस्टी को हरा देता है यहीं उससे पहले जो इंपॉर्टेंट बैटल है जिसके लिए हमने बैसिकली यह लेक्शर बनाया है हम उसके बार में जानेंगे तो राणा संगा को क्या लगता था कि जैसे बागी जो बाहर की जो लोग थे जो फॉरनर्स थे वो अगर करहा देता है ठीक है तुम डैली पर अटेक्रों मैं आगरा पे करूंगा लेकिं कि अबाभर मन मन मना लेता है kamyon मितम रूखते हैं कि हम मिलके कोने बाटर का खाये तो देखके अभर भी तक जो लिगानी लिकिन तुर्की तो यहां पर पहले से कुछ जगा पर क्या कर रहे थे मुस्लिम कर रहे थे और वो जो मुस्लिम यहां पर रूल कर रहे थे वह किसके दुश्मन होते हैं वह बाबर के दुश्मन होते हैं वह बाबर को पसंद नहीं करते हैं क्योंकि वह अफगान के थे और यहां पर जो बाबर इंडिया में आने की कोशिश ना करे अब जो राडा संगा होते हैं वो डिसाइड कर लेते हैं कि ठीक है हाँ ऐसा ही करेंगे अभी तक उनकी प्लानिंग है अब उसको एक्जेक्यूट करने के लिए मतलब कोशिश करते हैं सबसे पहले वो सपोर्ट करते हैं मेवाद के राजा हसन होते हैं राजा हसन खान उनको वो अपने सपोर्ट में लेते हैं क्योंकि ये दुश्मन होता है किसका ये भी पसंद दी करता था बाबर को राडा संगा इनी के पास उनकी को सपोर्ट देते हैं फिर राजा हसन क्या थे एक मुसलिम राज़पूत लीडर थे जो कि मियू मुसलिम क्लान से बिलॉंग करते थे और जो बाबर था वो उनका बहुत बड़ा ओपोनेंट था जैसे कि मैं आपको बताया कि बाबर से इंकी बड़ी दुश्मन ही थी जम्मिवाद के राजा हसन थे ठीक है और बाबर भी इनका बड़ा अच्य कासा दुश्मन था तो मेहमूद लोदी और सिकंदर लोदी ये किस के थे लोदी डैनस्टी के अभी जो बचे है इबरहाइम लोदी के रिष्टदार है वो जो बचे है तो अब भी बाबर ने लोदी डैनस्टी प अटैक करा है और सबको अपनी side कर लेते हैं, कि आप मिलके किस पर attack करेंगे, बाबर पर attack करेंगे, ठीक है, अब देखिए, एक इनसान होता है, राना सिलहदी, ठीक है, राइसे इनका होता है, ये राना संगा और बाबर के बीच में क्या कर देता है, इनके बीच में एक दील होई होती है, पहले से, बाबर क्या बोलता है, जो राना संगा होता है, वो बाबर से दिमांड करता है, कि आप मुझे आगरा देतो, ठीक है, तो फिर मैं अगया, ये attack मैं नहीं करूँगा, लेकिन जो बाबर होता है, वो refuse कर देता है, राना संगा की दिमांड को, ठीक है, और यही सुनके, जो महराना संगा होते हैं, वो अपने साथ 80 हिंदों को लेके, मतलब काफी बड़ी आर्मी को लेके 1527 में, और प्लान करते हैं बाबर को के साथ attack करने का, मतलब बाबर के साथ नहीं बाबर पर attack करने का, ठीक है, 1527 में पूरी प्लानिंग कर लेते हैं, कि भई अब इस बाबर पर attack करना है, यह आगरा भी नहीं दे रहा है हमें, ठीक है, अब इससे क्या होता है, जो मुगल लीटर होते हैं, वो सारे का सारे जो मुस्लिम soldier वगएर होते हैं, उन सबको तयार कर लेता है, वो battle वगएरा लड़ने के लिए, ठीक है, आप देखे जो राजा हसन होते हैं वो क्या करते हैं? मैंने तो बताया था आपको जो राजा हसन है वो किसके साथ मिल गई थे? वो मिल गई थे महराणा संगा के साथ क्योंकि जो राजा हसन है वो क्या थे? वो अफकान रूलर थे और वो बाबर को बिल्कुल भी उन्हें एक आख नहीं भात था बापर बिल्कुल भले ही राजाई भी मुस्लिम थे और वो भी मुस्लिम था लेकिन इस पास से कोई फर्क नी पड़ता क्योंकि यहां पर वो अलग जगा से थे तो यहां पर जो राजा को देदेता है कि ठीक है जाओ अब बाबर पर जाके अटक करना है तिम्हें एक नजारी जाएगा अब जो पाबर होता है उसको दो पता होती है इसके पास इंतिज़ाद आर्मी नौर्दर इंडिया दुदिक कर लिया तो वह जो पेटा होता है हुमायू वह हुमायू को कहता है कि जॉनपुर से वापस आए और वापस से अपने जो एक्सपेडिशन मतलब जो यह वार होने वाली इसके लिए क्या करें अपनी मुगल फोर्स को तयार करें और साथ में राजा हसन होता है ठीक है तो बाबर रिलाइस दा फॉ गुगल कफ्तान और बहुत सारे जो अरेवियन होसे हैं वालब कुछ अच्छी चीजे वह कर गए ऐसा गिफ्ट वह किसके पास भीजवाता है राजा हसन के पास भीजवाता है लेकिन राजा हसन जो होता है वह बिलकुल भी इसकी बातों में नहीं आता है यह सब चीज़े है और वो हमारे सामने ज़्यादा टिक नहीं पाएगा तो अब तो वह पक्का मन मना लेता है कि हाँ अब तो अटैक करना ही करना है हमें और वह वही महलाना संगा के साथ मिलका अटैक करने के लिए त्यार हो जाता है उसके बाद जो बैटल ऑफ खानवा होती है वो लड़ी आप जो हॉसमें होते हैं 500 elephant होते हैं तो आप देखे हो दोनों की army कहीं न कई हैं तो बराबरी महाँ पर लोग कम है तो उनके पास गोला बारूच जैसे चीज़े जादा है तीक है और इहां पर इनके पास लोग जाता राना संगा की आर्मी में तीक है और elephants है अब देखे य स्तारी बॉर्ट जीत लिया करता था उसके यह टैक्टिक्स बहुत ज़्यादा हम गहेंगे उसके काम आई है एक तरह से एडवांटेश थी उसके लिए और यहां की जो रूलर्स थे उनको यह टैक्टिक्स पता नहीं थी उसकी तो गहीं नगे इनी की वर से जीत जाता था एकदम से सारे नहीं निकल पाएंगे और यह बीच में ऐसे रसी बंदी होती थी तीक है अब किसी को जाना होगा किसी दुश्मन को जाना हो तो इनी के बीचे से निकल के जाएगा तो आसपास वादे तो इसली अटाक कर देगा आगे चलके फिर यह क्या होता था यहां पर ह้ाँ न उसके पर यह बाद कि यहुआ अगर बश्र मुग यहां होती तक की इसल технолог के तो आप थे वह होते। भी अब ये ट्रेंच है अब इस ट्रेंच को ये इतना बड़ा बनाते थे कि हॉर्स तो कूछ जाएं इसके ओपर से ठीक है ना हॉर्स तो फिर भी एक लंबी चलांग मारे कूछ जाएंगे लेकिन एलिफेंट्स नहीं होत पाएंगे तो इस तरह से जो इसकी पूरी इसी को ब शुरें ड़ता है लेकिन जैसे बाबर आता ही लेकर आता बडिवड़ी तो तो करते हैं बहुत जिए उस तौते यह इस तरह से उपार भाड़ीपर यंकिञे पff Изबोश्च को замет मि इस तरह करते हैं कई तो इस Daha सासे तुल गुमा जो यह टेक्निक थी बाबर की यह बहुत जाता बारी पर जाती है जो राजपूत रूलर्स थे उन पर ठीक है अब देखिए मैंना आपको जैसे के बताई दिया पूरा का पूरा किस तरह से जो वह पूरी अपनी टेक्निक्स है उनको फॉर्म करता है और वह फाइटिं करने के लिए शुरू हो जाता है राना संगा से ठीक है राना संगा भे पूरे शुरू हो जाते हैं ठीक है? मघर पोजिशन के अकंस्ट तो यहाँ पर गन चलती है और इस वजह से जो उनकी खुद की आर्मी थी राजफुतों की वो उनी को मारते थे अब बना आपको बताया भी था आगे चलके जो मुगल की आर्मी तुन उछ की बीच पर ट्रांच पनाई होई थी उनकी आधी सैना ट्रांच से उधर थी खाई से उधर और खाई से इतर होती थी अगर करेंगे तू वह उस्हीं में गजाएंगे तो इसलिए वहाँ पर भी इन क्या सोचते हैं कि मैं क्या करता हूँ हिनु पर सामने से अटेक करके इनको घेरने की कोशचिश करता हूँ ठीक है अब देखें मैं आको फिर से बीचे दिखाती है वाली यहाँ पर पूर्डब तो अटेक करनी पा रहे हैं पर राजपूत की आर्मी भारी पढ़ने शुरू हो जाती है लेकिन कुछी टाइम बाद बैटल में क्या देखा जाता है जो मुगल है वो कुछ बुलेट्स वगरा चलाते हैं कुछ एरो चलाते हैं और जिसमें से जो राजपूत मतब जो होते हैं उनको ना एक बुलेट लग कि होता क्या इससे पहले कि श्टोरि है कि उनका प्रावा को लेकर लैकर चला जाता है और साथ में जाए और मत्यृता है आप जो रॉझ्ः कूंड की आर्मी होती है वह पहले से आप यवे बिटल करना जाओत आने ब्लानिंग से लिएयगing के साथ पूरी planning खराब हो गई ठीक है और इसी से मैंने आपको बता हुआ कि महाराइदा संगा उताकर राजपूर्स हो सबस passed तब ही जो प्रिद siura街 देखते हैं वहाराणदS susa को डिकते हैं तो उनको सबसे पहले कि हूंप कर जाए Weak कि वहारी स्したब्सक्राइक पहले शादसे ऐसे सबस्चे करें को बचाएं तो इसी चक्कर में होते हैं महाराणदS us अपने साथ लेके चले जाते हैं और उस वज़ा से जो कहीना कहीं जो राजपूत आर्मी होती है वह अपने आपको बहुत वीग फील करणे लगते हैं क्योंकि देखिए जब तक आपको लीडर आपके साथ है तो आपके अंदर हिम्मत बनी रहती है लेकिन आप जब आपको व आप जो मुगल हैं वो जीच जाते हैं जासे मैं आपको बताती है ठीक है और यहां पर जो लेकिन विक्ट्री ऐसे होती कि बहुत सारे हिंदू मारे जाते हैं बहुत सारे लोग मारे जाते हैं मुस्लिम भी मारे जाते हैं अब आपको सोचिए कि अब जो राजपूत रूलर इसलाम होती है तो इसलिए बाद में इसी बैटल के बाद बैटल ऑफ खाणवा के बाद जो बाबर होता है वो अपने आपको टाइटल देता है गाजी ठीक है या फिर पानी पद बी इंपोर्टन थी लेकिन पानी पत की बैटल में यह था कि उन्होंने लोदी डैनस्टी को राया था अभी फी जो एक पावर थी बहुत स्ट्रॉंग राज्शपूद की वह अभी थी इत्या में लेकिन इस बैटल में जो वह पावर होती है वह उसको भी खतम कर अब डेली सल्तनत क्या बन चुका था अब वहां पर रूल कर रहे था उनकी पावर थी वहाँ पर पड़ गए थे और उनका जो सपना था नॉर्दर इंडिया पर रूल करने का कहीं ना कहीं वह भी तूट गया था बैटल अपने आप में बहुत ही ख़दरनाग बैटल होती है और जो मुगल होते हैं उसमें जीच जाते जैसे मैं आपको बताती है तो बैटल एंड कुछ इस तरह से होती है कि जो क्या कहते हैं जो मुस्लिम डैनेस्टी थी उसका कहने के स्टैब्लिश्मेंट देखा जाता है फिर से अभी तो इब्रायम लोदी का था और अब क्या चलेगा अब बाबर का चलेगा ठीक है यह आपको मैंने पूरा का पूरा यह एरिया इसमें दिखाने की कोशिश करी किस तरह से जो काबूल था वह तो था ही पहले से ठीक है यह पूरा का पूरा है वह दिखे इस पर ऐसे उक्क्यूपाय करेगा दिखे दिखे मुगल एंपायर उसकी ग्रोथ होगी और यहां पर जो राजपूर स्टेट था वो काफी जादा चोटा सा रहे गया था ठीक है क्या होता है फिर इसके सेट बैक क्या होते है जो मुगल पाव से सारी पावर चले जाती यह जो कब जाती इस पर texting लेता है तो अब अधर कुस्च टाइम के लिए जो किया कहता है अधक हो भूब को मुगण नich collaborative कुर्ण के फस्टार सूरी जो होता है वह हमायू को हरा देता है लेकिन वापस से फिर क्या होता है वापस से जो शह सरा सुर लेकिन एक सही मौका दे के फिर से वह वापस से नौर्धर इंडिया को कर लेता है जो राणा संगा होते हैं वो भी ऐसा नहीं है कि वो बैटल आफ खांडवा मारे जाते हैं बलकि उसके बाद से फिर से अपनी पावर को करने की कोशिश करते हैं लेकिन वो से फेल रहते हैं राणा संगा क्यों अब ऐसा हुआ क्यों हो सकता था कि आगे चलकी वो उनकी हारती उसको जीतन बदल देते हैं लेकिन यहां पर सबसे बड़ी जो कमी देखी जा देती इंडिया नूलर्स में वो थी कि वो कभी भी एक खतरनाक सच भी है और वो जो किस तरह से फिर जो पूरी पूरी जो बैटल होती है जो डैनस्टी होती है इस तरह से अब आगे हम पूरा बाबर का जो रूल है वो देखेंगे और यहां पर जो महारा संगा होते हैं उनका मैं आपको बता देख हो जाती है 30th January 1528 को और अब को कोई भी कोई इंपॉर्टेंट या इतना ब्रेव सोलजर हमें यह रूलर हमें नहीं दिखाई देगा एक लंबे टाइम तक तो यह हमारा पूरा बैटल अफ खानवा थी जो मारे 16 मार्च 1527 को लड़ी गई थी जिसका रिजल्ट यह रहा सबसे पहले तो हुई कि इसके बैनस्टी का स्टाबलिश्मेंट होगा और यहां पर जो महाराणा संगा होता है उनकी राजपुदार मी होती है वह हार जाती है और महाराणा संगा को उन्हीं के एक नॉबल ने पॉइसन देती है होता है जिस पूरी तरह से हम कह सकते हैं जो जीतने की उमीद बची थी वह प्लीज लाइक करें अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अबकर वीडियो अच्छे लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अच्छे वीडियो के लिए थैंक यू